यार चोप तेरी क्या प्रॉब्लम है यार तू आज फिर सुपा सुपा मुझे क्यो परिशान करने आ गया यार ओए फ्रैंक्लिंग भाई यार ओए मैं तुपे परिशान करने नहीं आया हूँ यार और बाहर देखो जरा कितनी ठंड है यार हम उसे कैसे बचाने जाएंगे यार अच्छा बाहर में भी तो देखू यार कितनी ठंड है ओ पाई या तो बहुत ठंड है अंदर जाना पड़ेगा यार चोप तू सही के रहा यार इस कंडिशन में तो हम लिटिल शेरा को बचाने नहीं जा सकते एक काम करते मैं जल्दी से जाकर अपना ड्रेस शूट चेंज करता हूँ और ठंड वाले कपड़े पहनता हूँ अब मेरा क्या यार चोप तू टेंशन मतले अभी तू जल्दी से चल मेरे साथ में मेरे पीछे अभी देख मैं तुझे एक सर्प्राइज देने वाला हूँ हमारे पास आज एक और न्यू ब्रेंड गाड़ी है जिससे कि हम कालका सूर गोट चिला हल्क सब को मार डालेंगे और जल्दी से चलते मांट चिलियार पर अरे यार यार ये कोने एक काम करते हैं आपको मैं आज गाईज इसका जो है ना इसका घर दिखा दूँ यह चोप का मेरा घर कब बनाओगे आप मेरे भाई का घर बनाते ते हो मेरा घर कब बनाओगे यार यहर चोप तू तेरी अभी बगवास बंद कर अभी हमें बहुत जरूरी काम है वह क्या है तुझे पताईए हमें आज तो लिटिल शेरा को किसी भी हालत में कालका सूर के चंगुल से चुड़ा नहीं होगा तो अभी यह गेट बंद है चला जल्ली से आजा मेरे पीछे गाड़ी में बेट जा आए ओए गाड़ी ओए कौन से गाड़ी यार ओए फ्रेंक लिंग भीया तुम को इस गाड़ी लाए हो ओ तेरी ओ भाई यह कहां से लाए हो ओए मनना ओए यह तो बहुत शांदार है आए मिन फ्रेंक लिक भाई यार अरे हा यार देख अभी पीछली वीडियो में हम लिटिल शेरा के पास नहीं पहुच पायते उस खटारा गाड़ी से बट आज देख मेरे पास तोप वाली गाड़ी है अभी मैं उसको दिखाऊंगा किसमें कैसे तोप तो चला ना ओई तेरी को यह तो चलती भी यार और मजह आ गया यार अरे चौप तू टेंशन ना ले देख कितनी बहंकर तो पर अभी ना कालका सुर्च सामने आएगा ना तो उसको उड़ा डालेंगा और आज तो हम लिटिल शेरा को हमारे शेर लिटिल शेरा के शेर में हाना ही होगा ओहाना ओह जाली चलो यार अस तो पहुत मंजह आएगा काल का सुर्च के मजह लेंगे आस हां यार चोप जल्दी beyond रहे हम अभी कालकासुर से फाइट होगी हमारी तो अभी सबसे पहले में देखते को इसकी ना इसकी पावर बताता हूं यह देख कितनी बहंकर पावर है अभी ना कालकासुर को भी इसी से उड़ाएंगे और लिटिल शेरा को वहां से लेकर के आएंगे जल्दी से चलते हैं अभी मौम चिलियाट के उपर आए मन्ना ओई पहुच गए क्या ओई यह इसा इलाका दिक रहा है मुझे मुझे इसा क्यों लग रहा है कि हम पहाड़ी के उपर पहुच गए हैं यार अरे हाँ चोप बस पहुचने ही वाले हैं वहां पर लिटिल शेरा और कालकासुर गोट जिलालक सभी हमें मिलेंगे उनसे हमें फाइट करनी पड़ेगी तो यार चोप अभी हम पहुच चुके देख ले अभी पहाड़ी के उपर है यार यहां से रिवर्स क्यों जारी है यह गाड़ी यार मुझे आगे ले जारी पड़ेगी अभी बहुत प्रॉबलम हो रही है क प्रॉबलम हो यह बहुत अच्छा एडिया है चल अभी जल्दी चल उपर चलते हैं यार मुझे तो काल का सुर्की आवाज सुनाई देरी यार और यह यह क्या हो रहा है और रुप जजरा अरे नहीं चोप कुछ नहीं हो रहा है अभी जल्दी से चल लिटिल शेरा को बचा नहीं पाएंगे यार अरे हां यार चोप तु सही कह रहा है यहां तो बहुत बड़े-बड़े बम के गोले गिर रहे देख किते भरा अरक पत्तर गिर रहे यार अभी जल्दी से चलते हम वरना लिटिल शेरा कहीं पत्तरों के बीच में दब ना जाए तो आज तो लिटिल उपर से गया यार ओई मुझे पोड़ लग रहा है ओई चली चलो ओई कहीं हमारे उपर ने गिर जाए ओदेखे को राया ओई ते लदर अट जा साइड मेड़ जा ओई मैज भी बजगिया यार वरना ये तो हमारा हलवाए निकाल देता अरे हां यार चोप यह तो बहुत ही आई फिकर मत कर मैं तो आ जाओंगा तू संभल के चल यार ओए मेरी टेंचन मत ले मैं आ रहा हूं तेरे पीछे पीछे तू संभल के चलना बस ओई चोग तेक जल्दी आ मेरे पीछे आ मैं तेको दिखाता हूं कि लिटिल शेरा कहा पर है तेक वो खड़े वो लोग वहाँ पर अभी हमें वहाँ पर जाना पड़ेगा और काल का सुरूग गोट जिला हल्क से फाइट लड़नी पड़ेगी अभी मैं अपनी स्नाइपर नि हमारी चटनी बना देगा ओई हल्वे एक काम करते हैं यहां से भागने में हमारी भलाई है हम ना एक काम करेंगे और कभी लिटिल शेरा को छोड़ाएंगे यार मुझे पौड़ लग रहा है अरे नहीं यार चौप अभी ये डरने की बात नहीं है अभी हमें आस तो ना लि पर बास में कोन है यार यार अधिरी या तो आइरेन मैन ب developers य来 यार इयर ये कोन है य ये गाचिल chitla halk है ओई तेर तो काल का सुर्का काल राकसि का सर यारי यार ओई मैं तो फट रही है मैं और मैं तो आ ये जहा रहा हूँ अधिर जा रहा हूं यार अरे हां यार चोप जल्दी से चल अभी हम यहां से जूले में बेट के डारेक्ट नीचे बागते हैं और फिर कभी आएंगे हम लिटिल शेरा को छोड़ाने के लिए अभी आजा जल्दी आजा तू मेरे पीछे-पीछे अरे हां यार चोप मैं चल रहा हूं अभी एक काम करते हैं हम एक बड़ी सी तोप लेकर आते हैं तो अच्छा हुआ हम लोग तो नीचे आ गए वरना वो लोग हमारी चटनी बना देते हैं